नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel fair and care tips में। दोस्तों, क्या आपको पता है कि Cold Facial से आप अपनी त्वचा को निखार सकते हैं? आपकी त्वचा पहले से भी ज़्यादा खूबसूरत और ग्लोइंग हो जाएगी। अगर नहीं पता तो आज हम इसके बारे में आपको बताएँगे। लेकिन इससे पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। दोस्तों, क्या आपको पता है कैटरीना कैफ और आलिया भट्ट की दमकती त्वचा का राज? हम आपको बता दें कि ये दोनों अपनी स्किन केयर के लिए Ice Cube का इस्तेमाल करती हैं। जी हाँ, आपकी ड्रिंक को कूल बनाने वाला Ice Cube चेहरे की खूबसूरती को भी बढ़ा सकता है। इस गर्मी आप भी खुद का आइस फेशियल कीजिए, केवल इन आसान से तरीकों को अपनाकर। इसे आपको मॉर्निंग टाइम में करना है। इस वक्त स्किन रिलैक्स मूड में होती है। इसके लिए आपको एक बाउल में Ice Cube और दो कप पानी लेना है। अब इसमें अपना चेहरा तब तक डुबो कर रखिए जब तक कि आप सहज महसूस करें। ऐसा आपको बार-बार करना है। यह प्रक्रिया कम से कम पाँच से छः बार करें। यह स्किन में इंस्टेंट ग्लो लाता है, स्किन को टाइट करता है और उसे रिंकल फ्री बनाता है। आपने अक्सर सुना होगा कि बाहर जाने से पहले आइस रबिंग करनी चाहिए, इससे चेहरा ऑयल फ्री रहता है। वहीं कुछ लोगों की यह शिकायत रहती है कि इससे पोर्स खुल जाते हैं, जिससे चेहरे पर हर वक्त पसीना आता रहता है। इसीलिए इससे बचने के लिए आप आइस रबिंग रात को सोने से पहले करें। इसे किसी कॉटन के कपड़े में डालकर रब करें। वैसे इसके लिए आइस रोलर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यह डेड स्किन को निकालता है और कील मुहासों से दूर रखता है। इसके बाद आप कोई भी फेस मास्क लगा सकते हैं। फेस मास्क रोम छिद्र को बंद करने में मदद करता है। मेकअप से पहले भी आइस रबिंग कर सकते हैं। यह फेस प्राइमर का काम करता है। चंदन त्वचा को ठंडक पहुंचाता है। इसके अलावा यह चेहरे की रंगत भी बढ़ाता है। इसके साथ साथ थोड़ा बेसन भी मिला सकते हैं। बेसन कील मुहासों की दिक्कतों को कम करता है। गर्मियों में अक्सर पिंपल और एक्ने हो जाते हैं। यदि आपकी भी त्वचा तैलीय है तो इस टिप्स को ज़रूर आजमाएं। आपकी यह प्रॉब्लम बहुत हद तक ठीक हो सकती है। इसके लिए आप एक बाउल में टू टीस्पून चंदन पाउडर और टू टीस्पून बेसन डालें। अब इसमें पानी डालकर थिक पेस्ट तैयार कर लें। इसे आइस ट्रे में डालकर फ्रीज करने के लिए रख दें। इसे जब भी इस्तेमाल करना हो तो एक Ice Cube लें और उसे फेस पर रब करें। चाहे तो कॉफ़ी Ice Cube से झटपट फेस स्क्रब कर सकते हैं।
गर्मियों में यह चेहरे को कूलिंग इफेक्ट देता है। इसके लिए कॉफ़ी को हनी के साथ ब्लेंड कर लें। अब इसे आइस ट्रे में डालकर फ्रीज कर लें। इसे आप कई दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। यह जल्दी खराब नहीं होते। यह स्किन को डिटैन करने में मदद करते हैं।